नमस्कार नेक्स्टाइ न्यूज देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हूँ किरन यादव आज की इस खास रिपोर्ट का मुद्दा है कि पाइलिट गुट लगातार मलिक अरजुन खड़गे को जटके पे जटके क्यो दे रहे हैं दरसल हम आपको बताते चले की देखिया अशोक गैलोद गुट के तीन भागी विधायकों ने जिस तरीके से 25 सितंबर को रणिनीती अपनाई थी 25 सितंबर को कॉंग्रिस आलाकमान को एक बड़ा संकेत दिया था उसके बाद से इन तीनों नेताओ यानि की धरमेंद्रे राठ महिश जोशी और शांती धारिवाल ये तीनों नाम ऐसे हैं जो लगातार उभर कर सामने आ रहे हैं और सचिन पाइलिट के साथ साथ सचिन पाइलिट गुट के भी जितने भी विधायक हैं वो लगातार यहीं मांग कर रहे हैं कॉंग्रिस अध्यक्ष मलिक अर्जुन विधायकों पर उन तीनों ही नेताओं पर जल्द से जल्द कारवाई की जाएं आपको हम बताते चले कि देखें लगातार अशोक गहलोद गुट और सचिन पाइलिट गुट के बीच में आरोप प्रत्यारोप की राजनिती चल रही हैं दोनों की तरफ से आरोप एक दूसर पर लगाई जा रही हैं आप देखना ये होगा कि आखिरकार किसके आरोप यहाँ पर मजबूत देखने को मिलते हैं क्योंकि राहूल गांदी की भारत जोडो यात्रा राजस्थान में पहुचने वाली है और राजस्थान में हम आपको बताते चले कि अभी सचिन से विधायक बनाया हुआ है और कोई बड़ी जिम्मेदारी नहीं दी गई है तो लगातार सचिन पाइलिट गुट के जितने भी विधायक है उनकी यही मांग है और देखी लगातार सचिन पाइलिट भी अशोग गहलोत पर निशाने साथ रहे हैं साती साथ अशोग गहलोत की तो इस चीज के बाद से ही लगातार सचिन पाइलिट यही कह रहे हैं कि इस चीज को हलके में नहीं लेना चाहिए यानि कि उन्होंने इंडारेक्ली अशोग गहलोत की तुलना की गुलाम नभी आजाद के साथ अब देखना ये होगा कि आखिरकार अशोग गहलोत की पर जन्होंने के साथ चै।